Hi I am Aryan. आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज हम सीखने वाले हैं अफर्मेटिव sentence क्या है, अफर्मेटिव sentence किसे कहते हैं। अफर्मेटिव sentence का मतलब होता है सकारात्मक वाक्य। ऐसे सेंटेंस जो सिंपल हो, साधारण हो, सीधा साधा हो, जिसमें किसी प्रकार का नहीं, क्या, क्यों, कब, कैसे नहीं आता है, उसे हम सिंपल वाक्य यानी अफर्मेटिव sentence कहते हैं। आइए उदाहरण देखते हैं। तो हम एक सेंटेंस लेते हैं, जैसे मैं पढ़ सकता हूँ। यह एक सिंपल सा नॉर्मल वाला सेंटेंस है, इसमें किसी भी प्रकार का नहीं, कब, क्यों कुछ भी नहीं है। यह एक सिंपल sentence है, मैं पढ़ सकता हूँ। यह एक अफर्मेटिव sentence है, मैं पढ़ सकता हूँ। इसे इंग्लिश में बोलेंगे। सबसे पहले रूल्स देखते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट होगा, फिर हेल्पिंग वर्ब होगा, फिर वर्ब और फिर ऑब्जेक्ट होगा। यह सब्जेक्ट क्या है? सब्जेक्ट मैं, मैं का सब्जेक्ट क्या होता है? यहाँ देखते हैं आई। सब्जेक्ट में का आई हुआ। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब देखते हैं। हेल्पिंग वर्ब क्या है? सकता हूँ का इंग्लिश होगा कैन, यहाँ पर कैन लिखेंगे। अब रूल्स में क्या है? रूल्स में क्या है? पहले सब्जेक्ट आई हुआ, हेल्पिंग वर्ब कैन हुआ। अब क्या है? वर्ब। वर्ब क्या होता है? आना, खाना, पीना, कोई भी काम हो। यहाँ क्या काम है? पढ़ना। पढ़ना का इंग्लिश क्या होगा? पढ़ना का इंग्लिश होगा रीड। तो हमारा सेंटेंस बन गया I can read. तो आइए दोस्तों और भी अफर्मेटिव sentence देखते हैं। मुझे जाना चाहिए। इसमें सबसे पहले सब्जेक्ट लेते हैं। सब्जेक्ट क्या होता है? मैं, तुम, ये, वो। तो यहाँ मुझे, मुझे की क्या होगा? आई। उसके बाद क्या लिखेंगे? जाना चाहिए। चाहिए क्या है? आपका हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब में चाहिए का इंग्लिश होगा शुड. उसके बाद जाना क्या है? वर्ब। वर्ब का इंग्लिश होगा गो। I should go. मुझे जाना चाहिए का इंग्लिश होगा I should go. और एक सेंटेंस लेते हैं, तुम देख सकते हो। इसे इंग्लिश में लिखेंगे। तुम का इंग्लिश होगा यू, जो सब्जेक्ट है। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब है सकना, कैन. उसके बाद देखना वर्ब है सी, यू कैन सी. और एक सेंटेंस लेते हैं, तुम अंग्रेजी पढ़ सकते हो। रूल्स के अनुसार सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे। सब्जेक्ट है तुम, तुम का इंग्लिश होगा यू। उसके बाद है हेल्पिंग वर्ब, सकते हो का इंग्लिश होगा कैन. उसके बाद है वर्ब, पढ़ना का होगा रीड। उसके बाद है ऑब्जेक्ट, क्या पढ़ सकते हैं? अंग्रेजी। उसे इंग्लिश में लिखेंगे English, you can read English. ये रहा कुछ अफर्मेटिव sentence, आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी रख सकते हैं। दोस्तों अभी तक हम लोगों ने सीखा अफर्मेटिव sentence क्या है। किसी भी सेंटेंस जो सिंपल साधारण सा हो, जैसे मैं खाऊंगा, जाऊंगा, मैं जाता हूँ, खाता हूँ, इसे हम अफर्मेटिव sentence कहते हैं। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग सीखने वाले हैं Negative sentence क्या है। Negative sentence यानी नकारात्मक वाक्य, जिसमें नहीं, नॉट, ना, आए उसे नकारात्मक यानी Negative sentence कहते हैं। जैसे मैं नहीं पढ़ सकता हूँ, मैं क्या नहीं कर सकता, मैं नहीं पढ़ सकता हूँ, इसमें नहीं आना ही एक नकारात्मक यानी Negative sentence है। तो अफर्मेटिव सेंटेंस में था मैं पढ़ सकता हूँ, Negative sentence में है मैं पढ़ नहीं सकता हूँ, इसमें नहीं है। तो इसके रूल्स के अनुसार बनाएंगे। सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या है, मैं, मैं का इंग्लिश होगा आई, आई लिखेंगे। उसके बाद क्या है, हेल्पिंग वर्ब सकता हूँ, सकता हूँ का इंग्लिश होगा can, आई के बाद कैन लिखेंगे। उसके बाद क्या है, नहीं, not, not लिखेंगे। यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगाना है, नॉट लिखें। उसके बाद क्या है, वर्ब, वर्ब क्या है, पढ़ना, पढ़ना का इंग्लिश होगा रीड, I can not read, यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है तो I can not read होगा। एक और Negative sentence देखते हैं, मुझे जाना नहीं चाहिए। रूल्स क्या है, सबसे पहले सब्जेक्ट होगा, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर नॉट, उसके बाद वर्ब, उसके बाद ऑब्जेक्ट। तो मुझे जाना नहीं चाहिए, मुझे, मुझे क्या है, सब्जेक्ट, इसे इंग्लिश में लिखेंगे आई। उसके बाद क्या होगा, हेल्पिंग वर्ब क्या है, चाहिए, चाहिए का इंग्लिश होगा शुड, आई के बाद शुड लिखेंगे। उसके बाद नॉट लिखेंगे, नहीं का कुछ रूल्स नहीं है, नॉट ही होगा। उसके बाद वर्ब, वर्ब, वर्ब क्या है यहाँ पर, जाना, जाना का इंग्लिश होगा go, I should not go, मुझे जाना नहीं चाहिए का इंग्लिश होगा I should not go. ये रहा कुछ Negative sentence. तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अभी तक हम लोगों ने सीखा अफर्मेटिव sentence क्या है, सभी नॉर्मल वाले सेंटेंस जैसे मैं पढ़ सकता हूँ अफर्मेटिव sentence है। उसके बाद हम लोगों ने सीखा Negative sentence क्या है, सभी नहीं वाले सेंटेंस Negative sentence है, जैसे मैं नहीं पढ़ सकता हूँ। अब हम सीखने वाले हैं Interrogative sentence क्या है, सभी क्या वाले सेंटेंस Interrogative sentence है। जिस सेंटेंस में पहले ही क्या आए वो सभी Interrogative sentence है। जैसे क्या मैं पढ़ सकता हूँ, क्या मैं जा सकता हूँ, क्या मैं खा सकता हूँ, क्या मैं घूमने जा सकता हूँ। तो एक क्या वाले सेंटेंस लेते हैं, क्या मैं पढ़ सकता हूँ, इसे रूल्स के अनुसार बनाएंगे। सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब होगा, उसके बाद सब्जेक्ट होगा, उसके बाद वर्ब होगा, उसके बाद ऑब्जेक्ट होगा। तो सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब लिखेंगे। हेल्पिंग वर्ब है सकता हूँ, उसका इंग्लिश होगा कैन। उसके बाद सब्जेक्ट लिखेंगे, यहाँ सब्जेक्ट मैं है, मैं का इंग्लिश होगा I, can के बाद आई होगा। उसके बाद क्या लिखेंगे, वर्ब लिखेंगे। वर्ब क्या है, पढ़ना, रीड, can I read. उसके बाद यहाँ कोई ऑब्जेक्ट नहीं है तो आपका सेंटेंस बन गया Interrogative, क्या मैं पढ़ सकता हूँ का कैन आई रीड. और एक सेंटेंस लेते हैं Interrogative sentence का, क्या मुझे जाना चाहिए। रूल्स के अनुसार सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब होगा, या हेल्पिंग वर्ब चाहिए, चाहिए का इंग्लिश शुड, सबसे पहले शुड लिखेंगे। उसके बाद सब्जेक्ट होगा, यहाँ सब्जेक्ट है मुझे, मुझे का इंग्लिश I, should के बाद आई लिखेंगे। उसके बाद वर्ब होगा, वर्ब यहाँ जाना, जाना का इंग्लिश गो होगा, शुड आई गो. तो क्या मुझे जाना चाहिए का इंग्लिश बन गया शुड आई गो. ये रहा कुछ Interrogative sentence.
दोस्तों, अभी तक हम लोगों ने सीखा Interrogative sentence क्या है। क्या वाले सेंटेंस, जिस सेंटेंस में सबसे पहले क्या है जिससे प्रश्न पूछा जाए, वे सभी Interrogative sentence है। जैसे क्या मैं पढ़ सकता हूँ, क्या मैं जा सकता हूँ, क्या मैं खा सकता हूँ। तो अब हम सीखने जा रहे हैं Interrogative Negative sentence क्या है, नकारात्मक प्रश्नवाचक वाक्य। एक सेंटेंस लेते हैं, जैसे वे सभी सेंटेंस जिसमें क्या और नहीं दोनों आए वे सभी Interrogative Negative sentence है। जैसे क्या मैं नहीं जा सकता हूँ, क्या मैं नहीं पढ़ सकता हूँ, क्या मुझे नहीं खाना चाहिए, क्या मुझे नहीं घूमना चाहिए। तो एक सेंटेंस लेते हैं और उसे बनाते हैं रूल्स के अनुसार। क्या मैं पढ़ नहीं सकता हूँ, तो रूल्स के अनुसार सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब होगा, उसके बाद सब्जेक्ट होगा, उसके बाद नॉट होगा, उसके बाद वर्ब होगा, उसके बाद ऑब्जेक्ट होगा। तो हेल्पिंग वर्ब लेते हैं, सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब क्या होगा, सकता हूँ या कैन होगा, उसके बाद सब्जेक्ट आई होगा, उसके बाद नॉट होगा, उसके बाद वर्ब पढ़ना का रीड होगा। क्या मैं पढ़ नहीं सकता हूँ का सेंटेंस बन गया कैन आई नॉट रीड. तो आइए एक और सेंटेंस लेते हैं, Interrogative Negative sentence, क्या तुम देख नहीं सकते हो। सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब होगा, या हेल्पिंग वर्ब सकना, सकना का कैन सबसे पहले लिखेंगे, उसके बाद सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट तुम, तुम का यू होगा, कैन के बाद यू होगा, उसके बाद रूल्स में नॉट लिखना है, उसके बाद वर्ब, वर्ब का सी होगा देखना का, कैन यू नॉट सी बन गया आपका, क्या तुम देख नहीं सकते हो का कैन यू नॉट सी. ये रहा कुछ Interrogative Negative sentence. तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अभी तक हम लोगों ने सीखा Interrogative sentence क्या है, जिसमें क्या पहले आए उसे Interrogative sentence कहते हैं। जैसे क्या मैं जा सकता हूँ, क्या मैं खा सकता हूँ, क्या मैं घूम सकता हूँ, सभी क्या वाले सेंटेंस, और इसका जवाब हाँ या और ना में हो सकता है। जैसे Interrogative sentence में क्या मैं जा सकता हूँ का जवाब हाँ और ना में हो सकता है, वैसे अब हम सीखने वाले हैं W H family, W H word, W H question वाले सेंटेंस। इसका जवाब हाँ और ना में नहीं हो सकता है। जैसे मैं कहाँ जा सकता हूँ, मैं क्या पढ़ सकता हूँ, मैं क्या खा सकता हूँ, मैं क्यों खा सकता हूँ, ये इसका जवाब हाँ और ना में नहीं हो सकता। मैं क्या पढ़ सकता हूँ, मैं हिंदी पढ़ सकता हूँ, कुछ भी हो सकता है, मैं इंग्लिश पढ़ सकता हूँ। आइए देखते हैं डब्ल्यू एच वर्ड क्या है। ऐसे वर्ड शब्द जिसमें डब्ल्यू एच अक्षरों का प्रयोग अंग्रेजी में प्रश्न पूछने के लिए किया जाता है और उसे ही हम डब्ल्यू एच फैमिली या वर्ड कहते हैं। अंग्रेजी यानी इंग्लिश में कोई भी प्रश्न पूछने के लिए डब्ल्यू एच वर्ड का प्रयोग किया जाता है। आइए कुछ डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड को देख लेते हैं, उसके बाद इंग्लिश में डब्ल्यू एच फैमिली वाले सेंटेंस को बनाएंगे। तो कुछ शब्दों को देखते हैं।
कुछ W H family words, what मतलब होता है क्या जो, वाई मतलब होता है क्यों, व्हेन मतलब होता है कब और जब, वेयर मतलब होता है कहाँ और जहाँ, हाउ मतलब होता है कैसे, हु मतलब होता है कौन जो किसी व्यक्ति के लिए प्रयोग होता है, विच मतलब होता है कौन सा जो किसी चीज़ या सामान के लिए प्रयोग होता है, हुज मतलब होता है किसका, जिसका, हुम मतलब किसे, किससे, किसको, तीनों होता है। How many मतलब कितना जिसे गिना जा सके, how much मतलब भी कितना जिसे गिना ना जा सके। अनटिल when मतलब कब तक, सिंस when मतलब कब से। What else मतलब और क्या, what ever मतलब जो कुछ भी। वाई सो मतलब ऐसा क्यों, how come मतलब कैसे, किस तरह से। तो दोस्तों आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अब हम डब्ल्यू एच फैमिली वाले सेंटेंस को बनाएंगे। डब्ल्यू एच फैमिली वाले सेंटेंस जैसे मैं क्या पढ़ सकता हूँ, तुम कहाँ जा सकते हो, तुम कैसे खा सकते हो, तुम क्या पढ़ते हो, एवरीथिंग जिसमें बीच में आपका डब्ल्यू एच फैमिली जैसे क्या, क्यों, कैसे आए। तो एक सेंटेंस को लेते हैं, मैं क्या पढ़ सकता हूँ। रूल देखते हैं। रूल में सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली आएगा, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब और उसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा। तो सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली देखते हैं। मैं क्या पढ़ सकता हूँ, मैं क्या, क्या क्या इंग्लिश क्या होगा, वाट सबसे पहले लिखेंगे। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, सेंटेंस का लास्ट में क्या है, सकता हूँ, उसके बाद वाट के बाद कैन होगा, उसके बाद सब्जेक्ट मैं का आई होगा, उसके बाद वर्ब, वर्ब क्या है, पढ़ना, पढ़ना का रीड, तो बन गया what can I read. यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है, तो सेंटेंस बन गया what can I read. ये रहा डब्ल्यू एच फैमिली वाले सेंटेंस। तो दोस्तों अभी तक हम लोगों ने सीखा डब्ल्यू एच फैमिली वाले सेंटेंस, जैसे मैं कैसे जा सकता हूँ, मैं क्या खा सकता हूँ, तुम कैसे पढ़ सकते हो, तुम कब जा सकते हो। अब हम सीखने वाले हैं W H family negative sentence जिसमें नहीं आए। तो बहुत सारे सेंटेंस है डब्ल्यू एच फैमिली के, देखते हैं। मैं कब नहीं जा सकता हूँ, मैं क्या नहीं खा सकता हूँ, मैं कैसे नहीं रह सकता हूँ। तो एक सेंटेंस लेते हैं और उसे रूल्स के अनुसार बनाते हैं। तो सबसे पहले एक सेंटेंस लेते हैं, मैं कहाँ नहीं जा सकता हूँ। रूल्स के अनुसार सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली होगा, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब होगा, उसके बाद सब्जेक्ट होगा, उसके बाद नॉट होगा, उसके बाद वर्ब होगा और उसके बाद ऑब्जेक्ट होगा। तो सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली लेते हैं। मैं कहाँ नहीं जा सकता हूँ, कहाँ का इंग्लिश क्या होगा, वेयर होगा। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब लिखते हैं, सकता हूँ का कैन होगा। उसके बाद सब्जेक्ट लिखते हैं, मैं का आई होगा।
सब्जेक्ट के बाद रूल्स में नॉट है, नॉट लिखते हैं। उसके बाद वर्ब लिखना है, जाना का गो होगा, तो मेरा सेंटेंस बन गया where can I not go. ये रहा W H family negative sentence. दोस्तों अभी तक हम लोगों ने सीखा affirmative sentence, negative sentence, interrogative sentence, interrogative negative sentence, W H family sentence और W H family negative sentence. अब हम सीखने जा रहे हैं एक छोटा सा ट्रिक। अगर हम किसी भी सेंटेंस को बनाने के लिए रूल्स नहीं देखें, हमें रूल्स याद नहीं है, सब्जेक्ट क्या है, वर्ब क्या है, ऑब्जेक्ट क्या है, हेल्पिंग वर्ब क्या है, हमें याद नहीं है, तो सेंटेंस को कैसे बनाते हैं आइए देखते हैं एक छोटा सा ट्रिक। सबसे पहले एक सेंटेंस लेते हैं, मुझे जाना चाहिए। मुझे जाना चाहिए में सबसे पहले पहला क्या है, मुझे। मुझे पहला है, जो सबसे पहले सेंटेंस का पहला होता है उसको ध्यान देंगे। मुझे है, मुझे का इंग्लिश पहले देख लेंगे डिक्शनरी में, मुझे का इंग्लिश क्या है, आई। आई को नीचे लिखते हैं। उसके बाद सेंटेंस के लास्ट में चल जाएंगे, लास्ट में क्या है, चाहिए, उसका इंग्लिश लिखते हैं आई के बाद शुड. उसके बाद पीछे से चलना शुरू करेंगे, चाहिए के बाद क्या है, जाना। जाना का इंग्लिश क्या लिखेंगे, गो। आपका सेंटेंस बहुत ही आसानी से बन गया, I should go. एक और सेंटेंस देख लेते हैं, बिना रूल्स के बनाना सीखते हैं इंग्लिश में सेंटेंस। मैं तुम्हारे साथ किताब पढ़ सकता हूँ, ये एक सेंटेंस रहा। इसमें सबसे पहले क्या है उसका इंग्लिश लिखेंगे। सबसे पहले क्या है, मैं। मैं का इंग्लिश क्या होगा, आई। आई लिखें। उसके बाद सेंटेंस के लास्ट में चल जाना है। सेंटेंस का पहला वर्ड का इंग्लिश लिखते ही सेंटेंस के लास्ट में जाना है। मैं तुम्हारे साथ किताब पढ़ सकता हूँ, कहाँ जाना है हम लोग को, लास्ट में। लास्ट में क्या है, सकता हूँ, उस, उसका इंग्लिश लिखेंगे आई के बाद। आई के बाद लिखेंगे कैन. उसके बाद क्या था सेंटेंस में, मैं तुम्हारे साथ किताब पढ़ सकता हूँ। पढ़ना, पढ़ना का इंग्लिश क्या होगा, पढ़ना का इंग्लिश होगा रीड, I can read. उसके बाद क्या है, किताब। किताब का इंग्लिश बुक लिखेंगे, ए बुक भी लिख सकते हैं, एक किताब, ठीक है, I can read a book. उसके बाद क्या है, साथ। साथ का होगा विद। और उसके बाद क्या है, तुम्हारे। तुम्हारे का होगा यू। मेरा सेंटेंस बन गया, I can read a book with you. Hindi से इंग्लिश बनाने का इजी रूल्स यही है कि सेंटेंस का पहला वर्ड का इंग्लिश लिखना है सब्जेक्ट का, और उसके बाद पीछे से उसका हिंदी लिखते जाना है, one by one, step by step. तो आइए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। Affirmative sentence, negative sentence, interrogative sentence, interrogative negative, W H family और डब्ल्यू एच फैमिली Negative के इजी ट्रिक देख लेते हैं।
तो सबसे पहले एक सेंटेंस लेते हैं, अफर्मेटिव sentence है, मुझे जाना चाहिए। इसमें सबसे पहले पहला वर्ड को देखेंगे। पहला वर्ड क्या है? मुझे। मुझे का इंग्लिश लिखेंगे। मुझे का इंग्लिश क्या होता है? आई लिखे। उसके बाद सेंटेंस के लास्ट में जाएंगे, मुझे जाना चाहिए, चाहिए इसमें लास्ट है, लास्ट का चाहिए का इंग्लिश होगा शुड, आई के बाद शुड लिखेंगे। उसके बाद पीछे से चलना शुरू करेंगे, चाहिए से पीछे से चले तो जाना है, जाना का इंग्लिश लिखेंगे गो, I should go. मेरा अफर्मेटिव इजी बन गया, I should go. अब Negative बनाते हैं, मुझे नहीं जाना चाहिए। मुझे नहीं जाना चाहिए का इंग्लिश कैसे होगा? फिर से अफर्मेटिव sentence देख लेते हैं। मुझे जाना चाहिए का इंग्लिश था I should go. यहाँ I should के बाद तीसरे नंबर पर नॉट लिखना है और मुझे नहीं जाना चाहिए का सेंटेंस बन जाएगा। पहले आई लिखें, फिर शुड दूसरे नंबर पर है, फिर तीसरे नंबर पर नॉट लिखेंगे और चौथे नंबर पर go, I should not go बन गया, मुझे नहीं जाना चाहिए। तो अब हम Interrogative sentence बनाएंगे। सेंटेंस लेते हैं, क्या मुझे जाना चाहिए। फिर से हम अफर्मेटिव देख लेते हैं। मुझे जाना चाहिए का इंग्लिश था I should go. Interrogative में कुछ नहीं करना है। क्या मुझे जाना चाहिए का इंग्लिश बनाने के लिए शुड को पहले लिख देना है, यानी हेल्पिंग वर्ब को पहले लिखना है और सब्जेक्ट को बाद में। शुड को पहले लिखें, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब। Should I go बन गया आपका क्या मुझे जाना चाहिए का इंग्लिश शुड आई गो। अब Interrogative Negative बनाते हैं। Interrogative sentence क्या था? क्या मुझे जाना चाहिए क्या English should I go. Interrogative Negative बनाने के लिए क्या मुझे नहीं जाना चाहिए, इसका इंग्लिश होगा शुड आई और तीसरे नंबर पर नॉट लिख देना और गो बन गया शुड आई नॉट गो. अब डब्ल्यू एच फैमिली बनाना है। एक सेंटेंस ले लेते हैं, मुझे कहाँ जाना चाहिए। तो अभी इससे पहले हम लोगों ने बनाया Interrogative में कुछ नहीं किए थे, क्या मुझे जाना चाहिए का इंग्लिश था शुड आई गो. अब डब्ल्यू एच फैमिली में भी वैसा ही होगा, शुड आई गो होगा, पर इसके आगे क्या क्या था सेंटेंस, सेंटेंस था मुझे कहाँ जाना चाहिए। इसमें कहाँ का इंग्लिश पहले लिख देना है वेयर, उसके बाद पूरा पूरी वही उतार देना है should I go, where should I go, मुझे कहाँ जाना चाहिए, वेयर शुड आई गो। अब डब्ल्यू एच फैमिली Negative देख लेते हैं। मुझे जाना चाहिएगा था वेयर शुड आई गो, इसमें कुछ नहीं करना है, सब्जेक्ट के बाद नॉट लिख देना है। डब्ल्यू एच फैमिली का Negative का एक सेंटेंस लेते हैं, मुझे कहाँ नहीं जाना चाहिए, where should I, I subject है, उसके बाद नॉट लिखना है, उसके बाद वैसे ही सब कुछ उतार देना है, go, where should I not go बन गया आपका सेंटेंस।
आपको ये याद रखना है, नॉर्मल सेंटेंस में तीसरे नंबर पर नॉट लगता है। जैसे मुझे जाना चाहिए, I should go, मुझे नहीं जाना चाहिए, I should तीसरे नंबर पर नॉट गो. और डब्ल्यू एच फैमिली वाले में चौथे नंबर पर नॉट लगता है। डब्ल्यू एच फैमिली यानी प्रश्न पूछने वाला सेंटेंस में चौथे नंबर पर नॉट लगता है। जैसे मुझे कहाँ नहीं जाना चाहिए, where should I not go, या नॉट चौथे नंबर पर है।
और एक चीज़ आपको याद रखना है, हिंदी का नॉर्मल सेंटेंस में लास्ट में आकर लगता है और इंग्लिश के नॉर्मल सेंटेंस में लास्ट में फुल स्टॉप लगता है। और हिंदी इंग्लिश दोनों सेंटेंस में जब प्रश्न पूछा जाए तो क्वेश्चन मार्क्स का चिन्ह लगेगा, यहाँ आकर और फुल स्टॉप नहीं लगेगा।
वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।